जो कम लोग जानते हैं वो भी इस किताब में जाहिर किया गया है कम्मिनिस्ट पार्टी से कैसी उनकी दिलचस्पी थी और इसके अलावा वो एक पत्रकार भी थे, मेंबर आफ पार्लियमेंट थे ये सारे पहलो इस किताब में जाहिर किये गए हैं तो हम शुरुआत करते हैं हजुरत साहब के एक शेर के साथ कौर कीजिगा छोटा सा शेर है लेकिन बहुत अच्छा है आर्जू तेरी बरकरार रहे आर्जू तेरी बरकरार रहे दिल का क्या है दिल का क्या है रहा रहा न रहा तो अब ड़की साहब बहुत अच्छा शेयर सुना है शुक्रिया साथियो वक्त बहुत था मैं कुछ इस्थे जो है किताब के आपके सामने पेश कर रहे है मौलाना हज़रत महानी उन्नाओं में पैदा हुए शुरुवादी तालिम उन्नाओं और फतेपुर में पुरी खनने के बाद सालिम जलिया लीगर गए उनकी बेटी नईमा ने लिखा उन दिनों लीगर जाना फिलाए जाने से कम नहीं था हस्रत लीगर जाने लेकर तो बहुत रोना दोना मचा बाजू पर इमाम दामिर पांदे गए और उसके बाद रुक्सत हुए हस्रत के लीगर जाने के बाद उनकी हुलिया का जिक्त काफी दिल्चस बंदाज में जगरना दादाज, खौजा हसन निजामी, किर्ष्न बल्देयो, सज्जाद दहीर रशीद एमद सिद्धी की बगएर ने किया है रशीद एमद सिद्धी की ने लिखा उनकी कोल शिद्री डाड़ी, बारीक आवाज, छोटे साल की एहनक बगएर फुदने की पुरानी टूपी, गिसी पिटी जपन, मोजे ते कोई सरुकार नहीं मोटे खदर की पेवन लगी शेरवानी जिसके अकसर बदर तूटे या गायब हाथ में बदरंग, जूट का जोला, जोला, जरी, सक्या, मोटी, मिलगजी, चादर का मुकसर, विस्सर, टेड़ा मेड़ा पुराना ट्रंग, ये से हसरत अलिगवर में हसरत जिस उन्जिया ते कैसे उसका मदाग उड़ाया गया सा रशीद अमस लिकते हैं, बादू पर इमाम लामिन, मश्रू का पैदामा, एक बड़ा पांदान साथ, लड़कों में खाला अम्मा कहला है लेकिन यही हसरत अपनी प्रदिबा हिम्मत और सचाई में ऐसे खरे साबिस हुए कि सास्थियों के आँख का तारा बन गया है अली कालिज में बिट्चिश हुकूमत से सबसे पहले खाला अम्मा नहीं कटकर लिया कालिज में हलचन मच गई, हसरत निकाले गए शौकत थानवी ने हसरत के साथ अपनी पहली बुलाकाद का बहुत दिच्चस अंदाद में जिक्र किया है उनकी सियासी शौरत और शारी पढ़ने के बाद शौकत थानवी के दिवाग में जरूर हसरत की एक तस्वीर बनी होगी कहते हैं, हमीरपुर में एक मुशारा साथ मैं लखनों से चला कानपूर में एक साहब और साथ हो लिए उजड़ी सूरत, एनक में एक तरफ धज्जी बंदी, मैली से तुर्की टोपी, उटंगा सा चार खाने का पाजामा, ढीली ढाली शेरवानी, पैरों में मैला सा किर्मिश का जूता चीची करसी आवाद, अजीब भद्दा सा नक्षा साकिब कानपूरी ने बताये कि आप मौराना हस्रत महानी है, मैं सक्से में रह गया, या ला ऐसे होते हैं हस्रत महानी, चूंकि सदा तरी जो बने भाई कहलाते थे, उनका धिकर आया, इसलिए ये बता दूँ, कि 1936 में लक्ष्णॉप, पी डबलुए की कांटरंस में बने से बताया, उनको स्टेशन मोटर लेने गई, खाली लोट आई, इक पर बैटकर आ गए, कांटरंस के बाद जब वापस जाने लगे तो उन्हें फर्स क्लास के किराया दिया गया, फॉरन बोले आप फर्स क्लास के किराया किम दे रहे हैं, मैं थर्ड क्लास में आया हूं, वह फर्स क्लास में क्यों चलते हैं, फॉरन बोले, इसलिए कि फॉर्स क्लास नहीं होता है, बने भाई और फैद हमद, फैद मौला रहा कि शफसे हो तो शायरी से बहुत मतासित से, हस्रत की वफात पर फैद साब ने कहा था, मर जाएंगे जालिम की हिमायत न करेंगे, एहरार क कुछ नमिला है, जो कभी सुछ से मिलेगा, अब सुछ नमिलने की शिकायत न करेंगे, हस्रत की रूदाद जिन्दा, जेलका जिकर, हस्रत की रूदाद जिन्दा, जेल में उन पर जो गुजरी, पढ़ो या सुनो तो रूमटे खड़े हो जाते हैं, मगर हस्रत की हम्मत को देखिए जेल में भी जेल को गुलिस्ता बना दिया रूख को महवे जमाले रुखे जाना कर लें हम अगर चाहें तो जिन्दा को गुलिस्ता कर लें मौलाना जंग आजादी में कई बार जेल गया उनकी जेल की मुझत खासी लंबी हज़रत की पहली किरिफ़ारी निस सो आट में हुई दो साल की सदा हुई सदा सुना जाने के बाद हज़रत कचैरी से जैसे ही जेल पहुचे एक लंगोट जांगिया एक कुरसा टोपी एक टुकड़ा टार्ट कंबल औरने बिचाने के लिए लोहे का एक छोटा सा बड़ा तसला इसके अलावा और कोई चीज़ पास रखने की जादत नहीं थी हसरत का कहना थी कि शुरू में स्थोड़े सामान से तकलीफ तो जरूर हुई लेकिन कुछी दिनों के बाद इस बाद का एसास हुआ कि आदमी की जरूरते हैं इसनी कम हैं कि बगएर किसी चलकपट के कुछी सामान में अपनी जिन्दगी गुजार सकता है हसरत की पहली कि रफ़तारी के वोगत उनकी बेटी नईमा बहुत चोटी और बीमार सी बेगम हसरत ने जेल में पर्चा भेजा तुम पर जो मुसीबत पड़ी है उसे मरदानावार बरदाश करो मेरा और घर का बिलकुर ख्याल मत करना खबरदार तुम से किसी खिसम की कोई कमदोरी का इजहार ना हो खौजा असन निजामी लिखते हैं हसरत की बीबी हंदोस्तान की मुसल्मान औरसों में बड़ी वफ़दार और शोहर परस्त है ऐसी वफ़दारी इस औरस ते जायर हुई जैसे सीथा जी ने राम जिंदर जी के साथ की थी सदा के बाद अलीगाट जेल ते लाबाद नहीं जेल भेजे गए हजरत नहीं रुदादे जिन्दा में लिखा इलाबाद के लिए अलीगाट जेल ते स्टेशन ते पुलिस वालों के साथ पैदल स्टेशन ले जा जा गया ट्रेन की रवानगी बहुत करीब था लेकिन पैरों में सलागदार वेडियों की वज़े दर असार धीमी थी ये खनीमत हुआ कि बुंदा बांदी की बज़ा दे जमीन कुछ नम हो गई कुछ दूर पुदर चलने के बाद पुलिस वालों ने बेगार में एक एकार रुका और उसमें हम सब को भग दिया सरकार ने रास्ते के लिए खाने के पैसे नहीं दिये थे नतीजा ये हुआ कि दूसरे दिन सुबा तक कुछ भूने चनों के अलावा कुछ नसीब नहीं हुआ इलावा सेंटर जेल में चक्की की मशक्रत तब से जादे सफ़ है क्योंकि वहां रामबास और हाथी चिंगार कूटने की मशक्कत मौजूद नहीं है जो चक्की से भी बस्तर समझी जाती है जिसके निज्बत जेल में ये शेर कैदियों की जबान पर है जेल खाने का बुरा रविया कोई किसी का यार नहीं रामबास की कड़ी मशक्कत चक्की से इनकार नहीं लिखते हैं मेरे हाद पर ये लुकाम की ये खास इनायच थी कि कायद की तमाम मुद्दत इसी मशक्कत में गुदर गई कायदे के हिसाब दे एक कायदी को पंद्रा सेर से तीस सेर गल्ला पीस्तें के लिए मिलना चाहिए था लावाद में मुझे तीस सेर के बज़ा चालिस सेर पिस्वाया गया इस मद्दत में मौलाना ने रोजी भी रखे शेर और शेरी भी करते रहे हाया मश्क का सुकान जारी चक्की की मशक्कत भी एक तुर्फा तमाशा है हसरत की तबीद भी 1911 में अज़र अपने घर अज़र अज़र दोबारा ग्रिफसार के लिए उनके घर की और प्रेस के चलाश हुई प्रिस वाले उनकी किताबें और कागल बोरे में भूसे की तरह बढ़ ले गए 1921 में अज़र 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 कांग्रेस में लीग के इजलास में मौलाना ने मुकमल आज़र दी का प्रिस्ताव पेश किया था ग्रिफसारी होनी होनी थी असायो गांदान नोरों पर चलनाज मौलाना सुधिशी स्टोर कांग्र पहुच भी नहीं पाइसे कि 14 अपरेल 1922 का गरिफसार करने के लिए म Streep łama के लिए फूर बेटी नईमा की शादी की सज्वीर के लिए मुझशप Bye अभी म सिरफ कर कर लिए गए बेटी नई धकजव कर लिए गए घ्यादी कि अर्जिविए थिएृम मौलाना अपने को इश्टराकी मुस्लिम यानि कॉम्मिनिस मुसल्मान कैसे से। दुर्वेशी और अपकलाब मसलख है मेरा सूफी मौमिन हूँ इश्टराकी मुसलिम हूँ। जमाना वो जल आने वाला हस्रत किसी का नमेहनत पर दावा रहेगा। मौनीश नरायन सक्षेना कमिनिस पार्टी के बड़े लीडर और बड़े राइटर से उनका कहना सा कि मौलाना उनके साइकल के कैरियर पर जूट का जोला लेकर पीछे बैट जाते से और कानपूर के गाउंगां में जाकर कमिनिस पार्टी का काम करते से मौलाना का कहना था गांधी की तरह बैट के क्यों कातेंगे चर्खा गांधी की तरह बैट के क्यों कातेंगे चर्खा लेनीन की तरह देंगे ना दुनिया को हिला कानपूर में 1925 में कम्मिनिस पार्टी का अधिवेशन हुआ इस अधिवेशन के सजारत मौलाना ने की अंडर ग्राउंड रायकर पार्टी का काम खड़ते रहे सुदेशी स्टोर खुला था है कानपुल मुना है जिन में डांगे यश्पाल शौकत उस्मानी मुझफ़र अमद बगारा से भारत में हस्रत की कोशिदे उन्हीं के सुदेशी स्टोर में कमनिस पार्टी की बनियात प हुआ उस गाटन लाज घंडा लेरा कर किया गया कृष्ण भगसी कृष्ण के बड़े भगस है ऐसे मुसल्मान को शकीदा कि कोई दख्यानूसी से दख्यानूसी मुसल्मान भी उन पर इसराद नहीं कर सकता था वो रोजे नमाज के पाबंद से और ग्यारा बार हच्च किय था ये सब एक तरफ लेकिन जिस बाद तो हसराद सही समझते थे उसे कहने में कोई संकोश नहीं करते थे उनका इसलाम बड़ पका अखीदा था लेकिन दूसरे के विश्वाद और मजब की इस्दत करते थे उनके हाँ इसलाम के बज़र्गों के अजावा जिसका नाम बार केंडिक कर्शन को श्रीक कर्शन जी माराज अलेह सराम पैगमबर हंदोस्तरान कैसे से और यहीं बज़ाए कि करीब करीब हरसाद जन्माष्टमि के दिन मसराज आकर कर्शन ची को श्रिद्ध रिप कर से वो बर्साना ननगाउं और मस्राज आया करते थे उनका कहना था पेगामे हयात जाविदा है अर नगमा कर्शन बांसरी का मेरा प्यारा कनया बिराजत है मोहिब बिर्ज वही बांसा नगरी वाकी चौकट मैं पलकन जाड़ू जहां सीज धरे दुनिया सारी हसर कि भी कबूलो मस्रा में हाज़ी कहते हैं आशिकों पे तुम्हारा करम खास प्यूशन बांसरी उन्होंने अवजी उर्दू में चारी की है बिरा की रहन कटेना पहार बिरा की रहन कटेना पहार सुनी नगरिया पड़ी है उजार निर्देश श्याम पर्देश सिधारे हम दुख्यारें छोड़ छाड़ मुपे रंग न डारो मुरारी बिंसी करस्त तुहारी पनिया भरन का जाहे न देया श्याम भरें पिछकारी थर्थर कापत लाज़त थर्थरत देखत है नर्नारी मन तोसे प्रीत लगाई कनाई काहू की सूरत अब काहे कब आई गोकुल ढूंडा ब्रिंदावन ढूंडा बरसाने लग घूंग के आई सन्मन धन सब वार के हसरत मसुरा नगर अब धूनी लमाई खूली बहुत दूंडाम देखे थे एक बार तीन दिन तक घूली के रंग पड़े कपड़े पहने मस्जिद में नमाद पढ़ने जाते रहा है एक साहब ने का मौलाना कपड़े तो बगल लीचे बोले मुराहिलाल की बीबी ने रंग डाला है मौराहिला लौद्गी कांग्रेस के कारणपूर में बहुत बड़े लीडर से बड़े आशिक मिज़ाश से मौलाना कहते हैं उनके शाहरी के बारे मैं थोड़ा तक करके मैं खत्म कर रहा हूँ हम नहीं जान से अज़ाब औ सवाब सीधा सीधा एलान कर दिया हुनों ने अज़ाब सवाब हमें जब कि शक्रना है तो करना है बाकि सब नमाज, रोज़ा, हज ये सब अपने जगापे है हस्रत मौहानी के शाहरी में पहजान उनकी घजल से है वो घजल के शाहर से है एस्रशाम हुसेंण ने एक मदमून में लिखा हस्रत मौझूदा दोर के सबसे बड़े घजल को शाहर है सबसे बड़ा शाहर है, ये इसमें दोराई नहीं, बहुत बड़ा शाहर है प्रफेजर आले अहमत परूर ने लिखा दोसे दोर यानि 1920 तक के सबसे बड़े क्लासिकल शाहर है फैजर अमद फैजर साब ने कहा शाहर को चाहिए कि हर मौझू पर शेयर तखलीक करे जिसमें जासी आशकी भी शामिल हो सियासी मसलक भी हो उसमें धूल, धूब, चान्नी, जमीन, आजमान, भूक, खरीबी, घरस, सब कुछ शामिल हो और यही हस्रत है हस्रत किशारी का कमाल यह कि उन्होंने माशुक को जिस अंदाज में देखा उसी अंदाज में बयान कर दिया घर से हरवस निकल आते हो, खोले हुए बाल घर से हरवस निकल आते हो, खोले हुए बाल शाम देखो न मेरी जान सवेरा देखो सर कहीं, बाल कहीं, हाथ कहीं पड़सा है सर कहीं, बाल कहीं, हाथ कहीं पड़सा है उनका सोना भी एक इस शान का सोना देखो वो शर्माएं बैटे हैं गर्दन जुकाएं घजब हो गया एक नजर देख लेना और क्या अच्छा शेर है हुसने बेपरवा को खुद्बीनो खुदारा कर दिया क्या किया मैंने कि इजहरे तमन्ना कर दिया तोड़कर रह्दे करम ना आशना हो जाएए बंदा परवर जाएए अच्छा खफ़ा हो जाएए तोड़कर रह्दे करम ना आशना हो जाएए बंदा परवर जाएए अच्छा खफ़ा हो जाएए निगाह नाश जिसे आशना है रास करे वो अपनी खूबिये किसमत पर क्यों ना नास करे खरत का नाम जुनू पड़ गया जुनू का खरत जो चाहे आपका हुसने करिशमा सास करे और उनका वो मशूर सबीर सुनते हैं चुपके चुपके राद दिन आसू बहाना याद है हमको अब तक आशकी का वो दबहाना याद है दोपहर की धूप मेरे बुलाने के लिए वो तेरा कोटे पर नंगे पाओं आना याद है तुम से मिलते ही वो बेबाग हो जाना मेरा और तेरा होटों में वो उंगली दबाना याद है बहुत है बहरा लेकिन 1951 में हसरत इस दुनिया से गये और ये कहते बगए रास्ते में हर कदम पर ठोकरें कितनी लगी फिर भी जाने के मुझे अपना सफर अच्छा लगा शुक्रिया दोस्तों जी तो नहीं चाहता ये सफर थमे फिर भी हम इस सफर के आखरी पढ़ाए